Hello everyone, good morning all of you. Welcome back to your channel Maitree Pathshala. Hope you all are safe and healthy. So आज की इस क्लास में मैं आपके साथ शेयर करूंगी class fourth NCERT EVS looking around का चैप्टर सिक्स Omana's Journey की एक extra question answer worksheet. I hope ये Worksheet आपको काफ़ी हेल्प करेगी। So now let's begin. Question हमारा मैच द फॉलोइंग। वलसाद, जो वलसाद स्टेशन है वो कौन से स्टेट में है? जो वलसाद स्टेशन था वो गुजरात में आया था। कोझिकोड, जो कोझिकोड है वो, वो हमारा केरला में है। जो कोझिकोड जो स्टेशन है वो केरला में है हमारा। ओमाना's फ्रेंड, ओमाना की जो फ्रेंड थी वो कौन थी? ओमाना की फ्रेंड थी Radha. Help people to carry, लोगों को उनका सामान उठाने में जो हेल्प करता है वो कौन होता है? कूली होता है। ये हमारा रेलवे स्टेशन पर मिलता है, एक रेलवे स्टेशन पर हेल्पर के तौर पर लोगों की हेल्प करता है। ओमाना's लिव, जो ओमाना थी वो कहाँ रहती थी? ओमाना अहमदाबाद में रहती थी। सेकंड है हमारा, इसमें ट्रू एंड फॉल्स लिखने हैं आपको। फर्स्ट है Omana is going on a train trip to Kerala. जो ओमाना थी वो ट्रेन ट्रिप से केरला जाने वाली थी, तो यस ये हमारा ट्रू है। The train had started early in the morning from Gandhidham. जो ट्रेन थी वो सुबह ही गांधीधाम से स्टार्ट हो गई थी, यस ये हमारा ट्रू है। Gandhidham is located in Kerala. जो गांधीधाम है वो केरला में है, नहीं ये हमारा फॉल्स है। जो गांधीधाम है वो गुजरात में है और जो ट्रेन है वो गुजरात से ही स्टार्ट हुई थी। Omana and Radha went on a trip to Kerala. जो ओमाना थी और जो राधा थी वो दोनों, अ, केरला के लिए ट्रिप पर ज-, गए थे, तो ये हमारा फॉल्स है क्योंकि जो, अ, ओमाना है सिर्फ वही ट्रिप पर गई थी और जो राधा है उसके पैर में फ्रैक्चर हो गया था, इसलिए वो केरला ट्रिप पर नहीं जा पाई थी। The ticket collector checks the luggage. जो टिकट कलेक्टर होता है, जो टीसी होते हैं, वो क्या करते हैं? अ, वो हमारे लगेज मतलब कि हमारे सामान को चेक करते हैं? नहीं, वो हमारे सामान को चेक नहीं करते हैं, वो हमारी टिकट्स को चेक करते हैं। नेक्स्ट हमारा है Omana passed her time on the train by writing her diary. Omana ने अपना, अ, जो टाइम पास है वो ट्रेन में डायरी लिख कर किया था, तो ये हमारा बिल्कुल ठीक है, ये हमारा ट्रू है। नेक्स्ट हमारा है filling the blanks. Omana was going to her dash house. जो ओमाना थी वो किसके घर जा रही थी? तो वो अपनी दादी जी के घर जा रही थी। और जो उसकी दादी जी का घर था वो कहाँ पर था? उसकी जो दादी जी का घर था वो केरला में था, तो वो अपनी ग्रैंड मदर के घर जा रही थी। Omana father had gone to book. जो ओमाना के जो फादर थे वो क्या बुक करने के लिए गए हुए थे? वो ट्रेन टिकट बुक करने के लिए गए हुए थे, क्योंकि उन्हें कहाँ जाना था?
उन्हें केरला जाना था तो उसके जो फादर थे वो रेलवे स्टेशन ट्रेन बुक करने के लिए गए थे। नेक्स्ट हमारा है they had reach the station checked their name on the जब वो रेलवे स्टेशन पर जाते हैं तो वो अपना नाम कहाँ पर चेक करते हैं? वो अपना नाम चेक करते हैं रिजर्वेशन चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पे हमारा क्या आएगा? रिजर्वेशन चार्ट। नेक्स्ट हमारा है the ticket collector came and check there. जो टिकट कलेक्टर आता है वो क्या चेक करता है? वो उनकी टिकट चेक करता है कि इनके पास टिकट है या नहीं है, ये अपनी प्रॉपर सीट पर बैठे हैं या नहीं। Omana was sitting near the, जो ओमाना थी वो किसके पास बैठी थी? वो बिल्कुल विंडो के पास बैठी थी। Omana saw many dash from the window. जो ओमाना थी उसने खिड़की से क्या क्या देखा था? उसने खेत देखे और उसने बहुत सारे विलेजेस भी देखे थे। तो जो ओमाना थी उसने अपनी खिड़की से खेत देखे और गांव देखे थे। नेक्स्ट हमारा है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। हमें इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। फर्स्ट हमारा है why were Omana and Radha going on a trip. जो ओमाना और जो राधा थी वो दोनों ट्रिप पर क्यों जा रहे थे? Omana was going to her grandmother house. जो ओमाना थी उसे अपनी दादी के घर जाना था। And Radha was going for holiday with her family. और राधा क्या करने जा रही थी? राधा अपनी छुट्टियां बिताने जा रही थी अपने परिवार के साथ। नेक्स्ट हमारा है why did not Radha go on the trip. Radha फिर ट्रिप पे क्यों नहीं जा पाई? Because Radha fell down from her bicycle and fractured her right leg. जो राधा थी वो अपनी साइकिल से गिर गई थी और उसके राइट पैर में उसके उसे फ्रैक्चर हो गया था। फ्रैक्चर क्या होता है? फ्रैक्चर होता है जब आपकी जो बोन्स होती है, जो आपकी हड्डी होती है, उसमें कोई क्रैक आ जाता है, आपकी हड्डी टूट जाती है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? फ्रैक्चर। तो जो राधा का जो राइट पैर था उसमें फ्रैक्चर हो गया था, इसलिए वो ट्रिप पर नहीं जा पाई। नेक्स्ट हमारा है what idea did Radha's amma tell Omana. जब राधा ट्रिप पर नहीं जा पा रही थी तो जो ओमाना और राधा दोनों बेस्ट फ्रेंड थी, तो राधा बहुत उदास हो जाती है, ओमाना भी बहुत ज़्यादा उदास हो जाती है। तो जो राधा की जो अम्मा, अम्मा का मतलब है यहाँ पर जो उसकी मदर थी, जो उसकी मम्मा थी, वो ओमाना को क्या आइडिया देती है? तो इसका आंसर हम कैसे लिखेंगे? Radha amma ask Omana to write a diary during her journey. जो राधा की जो मम्मा थी उसने ओमाना को क्या आइडिया दिया कि तुम अपनी ट्रेन जर्नी के दौरान एक डायरी लिखना, जो भी कुछ तुम देखोगी वहाँ पर, जितना भी तुम इंजॉय करते हो उन सभी चीज़ों को आप एक डायरी में लिखना, ताकि जब तुम वापस आओगी तो राधा उसे पढ़ पाए और राधा भी इंजॉय कर सके।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, what advice did the doctor give to Radha? जो राधा के जो डॉक्टर थे उन्होंने राधा को क्या एडवाइस दी, क्या सलाह दी थी? The doctor advise that she should not move her leg from six weeks because she had fractured her leg. जो डॉक्टर थे उन्होंने सलाह दी राधा को कि जो राधा है वो अपने पैर को सिक्स वीक मतलब कि छः हफ्तों तक, लगभग डेढ़ महीने तक अपने पैर को बिल्कुल नहीं हिला सकती क्योंकि उसके पैर में फ्रैक्चर हो गया था। तो इसीलिए फिर क्या होता है कि जो राधा है वो ट्रिप पर नहीं जा पाती है और राधा और ओमाना दोनों बहुत ज़्यादा उदास हो जाते हैं। और फिर जो राधा की जो मम्मा है वो ओमाना को आइडिया देती है कि तुम अपनी जर्नी के दौरान जब तू ट्रेन में जर्नी करने जाओगी तो तुम अपनी पूरी जर्नी को एक डायरी में लिखना ताकि राधा उसे पढ़ सके। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा कुछ ऐसे ही है, why did Radha amma ask Omana to write a diary? जो राधा की जो मम्मा थी उसने ओमाना को डायरी लिखने के लिए क्यों बोला था? इसका आंसर हम कैसे लिखेंगे? Radha had to cancel the trip due to her injury. जो राधा थी उसने अपनी ट्रिप को कैंसिल कर दिया था क्योंकि उसे चोट लगी थी। So that Radha and Omana both become sad. इसलिए जो राधा और जो ओमाना थी दोनों उदास हो गए थे। So Radha mother gave Omana the idea to write a diary. तो राधा की जो मम्मा थी उसने ओमाना को एक डायरी लिखने का आइडिया दिया। Then when she come back Radha can read all about your trip. कि जब तुम ट्रिप से वापस आओगी तो राधा तुम्हारी ट्रिप के बारे में पढ़ सके। It also help in pass the time on the train. और इससे तुम्हें ट्रेन में टाइम पास करने में भी काफ़ी हेल्प होगी। नेक्स्ट है make a list of people helping at the railway station. आपको उन लोगों की लिस्ट बनानी है जो कि आपकी रेलवे स्टेशन पर हेल्प करते हैं। तो वहाँ पर एक टिकट सेलर होता है। टिकट सेलर क्या होता है? जो कि टिकट देते हैं आप लोगों को, आप टिकट सेल करते हैं। नेक्स्ट होता है हमारा कुली। कुली होता है जितनी भी वहाँ पर पैसेंजर आ रहे हैं, सवारियाँ आ रही है, उन सभी के सामान को ट्रेन से मतलब उनको टैक्सी तक छोड़ना, टैक्सी से उन्हें ट्रेन तक छोड़ के आना। तो ये जो काम होता है सामान उठाने का वो कुली करते हैं। थर्ड है हमारे जो क्लीनर्स होते हैं जो रेलवे स्टेशन पर साफ सफाई का काम करते हैं। फोर्थ हमारा है टिकट चेकर, जो टिकट चेक करने आते हैं कि आपके पास टिकट है या नहीं है, आप किसी गलत सीट पर भी तो नहीं बैठ गए हैं, तो उस वो काम किसका होता है? वो काम हमारा टिकट चेकर का होता है। फिफ्थ हमारा है रेलवे पुलिस। रेलवे पर भी पुलिस होती है।
ड्राइवर, ड्राइवर जो कि ट्रेन को चलाता है। सेवन नंबर पर है हमारा गार्ड, गार्ड जो कि ट्रेन को झंडी दिखाते हैं, जो ट्रेन को सिग्नल देते हैं कि जब ट्रेन को स्टार्ट होना होता है तो वो उसे ग्रीन झंडी दिखाता है, जब ट्रेन को रोकना होता है, स्टॉप करना होता है तो उसे रेड झंडी दिखाता है। नेक्स्ट हमारा है what is the job of the ticket collector. जो टिकट कलेक्टर होती है उसकी क्या जॉब होती है? टू चेक टिकट्स, टिकट्स को चेक करना। नेक्स्ट है हमारा apart from Omana who were travelling with her family in their compartment. जो ओमाना के अलावा जिस अपार्टमेंट में ओमाना ट्रैवल कर रही थी उसमें और कौन-कौन लोग ट्रैवल कर रहे थे? तो उसमें टू कॉलेज स्टूडेंट्स, दो कॉलेज के स्टूडेंट्स थे and a family with two children Sunil and Ann. और जो एक परिवार था उसके साथ दो बच्चे थे सुनील और एन। क्योंकि जब आपने देखो बुक में जब आपने पढ़ा होगा ओमाना थी उसकी दोस्ती हो जाती है सुनील और एन के साथ और वो अपना एड्रेस भी चेंज करते हैं ताकि वो अहमदाबाद में उनसे मिल सके। नेक्स्ट हमारा है why did not Omana brush her teeth at night. जो ओमाना थी वो रात को अपने टीथ ब्रश क्यों नहीं कर पाई थी? Because there was no water in the bathroom, क्योंकि बाथरूम में पानी ही नहीं था। और जो वो कब ब्रश करेगी अब? जब नेक्स्ट बड़े स्टेशन पर जो ट्रेन है वो रुकेगी और वहाँ पर ट्रेन में पानी फिल किया जाएगा तब वो ब्रश कर पाएगी। नेक्स्ट हमारा है explain the words given below. आपको जो ये वर्ड्स दिए गए हैं इनको एक्सप्लेन करना है। आपने चैप्टर में पढ़ा होगा बर्थ्स। बर्थ्स क्या होती है? जो सीट होती है उन्हें हम बर्थ्स कहते हैं। नेक्स्ट हमारा है reservation chart, having name of passenger and seats allotted to them. इसमें जो रिजर्वेशन चार्ट होता है इसमें पैसेंजर के नाम होते हैं और जो उनकी सीट्स के नंबर लिखे होते हैं कि पैसेंजर को कौन सी सीट अलॉट की गई है, उसे कौन सी सीट दी गई है। नेक्स्ट हमारा है प्लेटफॉर्म। प्लेटफॉर्म क्या होता है? एरिया अलॉन्ग साइड ट्रैक्स। जो ट्रैक्स के साइड का जो स्पेस होता है, जो एरिया होता है वो हमारा प्लेटफॉर्म होता है। स्टेशन और प्लेटफॉर्म दोनों में अंतर होता है। स्टेशन वो एक पूरी मतलब पूरा जो रेलवे स्टेशन की जो बिल्डिंग है वो हमारी स्टेशन है। रेल जो स्टेशन होता है उस पर अलग-अलग प्लेटफॉर्म होते हैं। किसी पर तीन प्लेटफॉर्म होते हैं, किसी पर चार है, किसी पर पांच प्लेटफॉर्म होते हैं। ये प्लेटफॉर्म इसलिए बनाए जाते हैं कि एक ही रेलवे स्टेशन पर जो चार पांच जो ट्रेन्स हैं उन्हें वो आ सके, वहाँ पे खड़ी हो सके और पैसेंजर को कैरी करके ले जा सके। इसलिए जो रेलवे स्टेशन एक होता है उस पर प्लेटफॉर्म तीन, चार, पाँच, छः कितने भी प्लेटफॉर्म उस पर हो सकते हैं। इसलिए स्टेशन और प्लेटफॉर्म दोनों में अंतर होता है। नेक्स्ट हमारा है लगेज। लगेज होता है सामान जो भी पैसेंजर कैरी करते हैं वो हमारा लगेज होता है। थिंग्स पैसेंजर्स कैरी, जितनी भी चीज़ें पैसेंजर्स कैरी करते हैं जो उनका सामान होता है वो हमारा लगेज होता है।
फिफ्थ हमारा है इंक्वायरी डेस्क। इंक्वायरी मतलब कि पूछताछ करना। To solve queries of people related to train and tickets. किसी को ट्रेन से रिलेटेड कोई आ, मतलब कोई कंफ्यूजन हो रहा है कि ट्रेन किस टाइम आएगी, यहाँ पर किस टाइम मिलेगी ट्रेन हमें, किस टाइम तक हमें ट्रेन छोड़ देगी हमारी डेस्टिनेशन तक, और टिकट से रिलेटेड अगर उन्हें कोई इश्यू हो गया है तो वो काम कौन करेगा, वो काम हमारा इंक्वायरी डेस्क करता है, जो आप पर की जाकर हम पूछताछ कर सकते हैं अपनी टिकट्स के बारे में और अपने ट्रेन से रिलेटेड या ट्रेन टाइमिंग से रिलेटेड जो भी इश्यूज़ हमारे होते हैं वो हमारी प्रॉब्लम्स को, हमारे इश्यूज़ को सॉल्व करने के लिए बैठे हैं। सो आई होप आपको ये चैप्टर समझ आया होगा, आपको ये Worksheet अच्छे से समझ आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching, have a good day.